मैं देवरान बोल दा हूँ वेस्ट बेंगॉल मिन्नापुर से देखिए आज मैं एक नाय सब्जेक्ट लेके डिस्कास करूंगा अब लोग के लिए मैंने इससे पहले पैनल के बारे मैं दो वीडियो अपलोट किया था पैनल का बैसिक डिस्क्रिप्शन के लिए पैनल पार्ट वान और पार्ट टू मैंने दे दिया था अभी आज मैं पार्ट थी डिस्काइब करने जा रहा हूँ जिसमें मैं बताऊंगा यह मैंने दो पैनल लेके रखा है एक यह देखिए यह 24 इंच का पैनल है यह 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 भी टू त्री शिक्स बी जे ओन यह पैनल लिया है और यह एक देखिए एंटू वान फाइब एज़वी अन जिरो अन एक 215 का पैनल है और एक 276 का पैनल मैंने लिया है इसमें मैं दिखाऊंगा यह पैनल देखके कैसे पता करते हैं यह पैनल कितना फोल्ट का है और यह कितना रेजुलिशन का हो सकता है यह मैं पहले डिस्केप करूँगा उसके बाद मैं दिखाऊंगा यहां पे जो हम लोग यहां पे जो वोल्टेच आउटफुट होते हैं, यहाँ पर क्या होता है, एक सप्लाई इनपुट होता है, और बेरियस आउटफुट निकलते हैं, यह डिसी डूwald हो, बाग पुष्ट बोलते है और जो हाई वोल्टेज निकलते है उसको हम लोग बूस्ट वोल्टेज बोलते है ये बाक और बूस्ट वोल्टेज सर्किट का इसे कम करते है ये मैं आज अब लोग को साथ सेर करने जा रहा हूं इसलिए अब लोग ये वीडियो को थुला गोरे से देखेगा वीड ये अब लोग शुरू से इंड तक साइसे इस वीडियो को देखिए और मैं और एक जुरूरी इंफर्मेशन अब लोग को दे रहा हूँ ये 2021 में मैं एक फेबुरारी में मैं एक सेमिनार एरंज करना जा रहा हूँ अब लोग के लिए अपडेट टेनिंग होगा उसमें ओ सेमिनार में अब लोग जिनोंने एटन करना चाते हो ओ मैं इस वीडियो में मेरा वार्शब नमबर दे दूंगा अब लोग मुझसे कोंटक्ट भी कर सकते हैं वार्शब मेसेज भी कर सकते हैं इस सेमिनार के लिए जनकरी के लिए यह seminar होगा West Bengal में मिन्नापूर में seminar होगा अब लोग जिनों ने मेरे seminar में आना चाते हो मुझसे contact भी कर सकते हो मैं date और पता सब इस वीडियो में दे दूँँगा अभी देखिये मैं दिखा रहा हूं इस पैनल में अभी ये V236 वाला पैनल है 24 इंच का पैनल है यह इसमें देखिए हम लोग पहले मैं जो पॉयंट बोला था पैनल देखके कैसे पता करेंगे यह पैनल कितना फोल्ट का है आभी देखिए यहाँ पे जो एल्वीडेस कनेक्टर है यहाँ पे साफ साफ दिगरा है यह पांच प्यार का पैनल है माच प्यार का मतलब क्या होता है मैक्सिमाम यह 9660 इंटू 7008 का पैनल यह होता है अभी यह दिजो लेशन तो हम लोग को मालूम हो गया है लेकिन इसमें यह कितना फोल का पैनल है यह अभी नहीं मालूम है यह मालूम करने के लिए जो सही तरीका होता है हम लोग को देखना होता है यह है इसका DC2DCIC CM501 इसमें लगा हुआ है इस DC2DCIC के पास कितना कोयल रहते है यह देखने का है यहां पर देखिए यह कोयल लगा हुआ है और यह कोयल लगा हुआ है ये कोईल देखना है और कोईल का बगल में ये जो डायोड दिख रहा है इसको भी देखना है ये एक डायोड है ये एक डायोड है इस कोईल के बगल में एक डायोड है इस कोईल का बगल में और एक डायोड है ये दो डायोड और दो कोईल है इसका बैसिक हिसाब से यह जो पैनेल है यह बारा भोल का पैनेल है क्योंकि यह बारा भोल का पैनेल में क्यों दो कोईल लगा हो रहते हैं यह मैं क्लियर करते जाओं इसमें क्या होता है एक जो कोईल होता है एक बाक कॉन बर्टर के लिए उज़ होता है और एक जो कोयल है वो बुष्ट कॉन्वर्डर के लिए तोज होता है बाग का मतलब क्या होता है इस IC में 12V इनों के सबसे जो लो वोल्टेज निकलते है वो है 3.3V जो इस टीकॉन पोसेशर को साप्लाई मिलते है इसके लिए यह 12V से बोल्टेज स्टेप डाउन करके निकलते है इसके लिए इसको बाग कॉन्वर्डर बोलते हैं हम लोग यह 3.3 के लिए यूज किया हुआ है और यहाँ पर और एक जो रिगलोटर लगा हुआ है यह 1.2 के लिए यूज हुआ है और एक जो यहां पर कोईल और डायोड दिख रहा है यह बूस्ट आप कोईल है यह से एविरीडी स्वीचिंग होता है यह गया दो कोईल के काम के बारे में एक बाक कॉन्वाटर के लिए 3.3 के लिए और यह जो यह बारफोल का पैनल है इसका मतलब इसका एविरीडी क्लेफिचिन बॉल्ट के करिब स्वीति यह बूस्टिंग के लिए उच्च किया हुआ है यह गया बाराफोल का पैनल के बड़े में अभी देखिए यह जो पैनल है यह इसमें इसमें यह था 5 पैनल टारशी सोट इंटू सट सटॉट्स रेजुट्ट रेजयोशन का पैनल ह HD Ready का पैनल है लेकिन यह देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो LVDS Connector है यहाँ पे देखिए यह 10 पेर का पैनल है मदलब यह Full HD का पैनल है लेकिन इसमें कितना Voltage का पैनल है यह अभी मालूम नहीं है यहाँ पे देखिए मैंने जो यहाँ पे दिखाया था दो कोईल था यहाँ पे देखिए यह DC to DCC के पास सिर्फ एक कोईल लागा हुआ है और एक डायोड लागा हुआ है इसका मतलब क्या होता है यह 5 बोल का पैनल है कुछ छोटा वाला सिर्फ होता है जो 11 सिंच का नीचे का सिर्फ होता है उसमें भी सिंगल कोईल रहते हैं वो कभी-कभी 3.3 बोल में चलते हैं लेकिन मैक्सिमम जो 20 सिंच का उपर का पैनल है वो 5 बोल का सप्लाई ही होता है यहां पे जो एक कोईल लगा हुआ यह स्रीप बुस्ट करने के लिए एब्रिडी बुस्ट करने के लिए यूच किया हुआ है और यहां पे जो लगा हुआ है यह देखिए यहां पे 312.1733 यह 3.3 के आउटफुट के लिए यूच किया हुआ है यह गया पैनल देखके कैसे पता करेंगे यह कौन्सा कितना फूल काоль है यह पता करने के लिए मैंने डेस्काइब किया है पांच फूल का पैनल में सिंगल कोईयल यह बूस्टिंग के लिए और 3.3 के लिए एल्लियों लगा हुआ लेकिन ये बारफोल के पैनेल में 3.3 के लिए एक बाक कॉन्वर्टर और फेविरेटी के लिए बुस्ट कॉन्वर्टर यूच किया जाता है यो गया दो क cooking के बारे में और ये गया एक को के बारे में अभी मैं दिखाऊंगा इसमें जो बाक और बुस्ट होते हैं वो कैसे काम करते हैं वो मैं अभी अब लोग को प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली नहीं मैं थियूरिटिकली अब लोग को दिखाऊंगा लैप्टॉप पे देखते रहे हैं पहले मैं यह बुस्ट है और यह माइनस है यहां पर क्या होता है यहां पर एक यहां पर यह मॉस्पट दे के यह पीड़ोबलोम पॉल्स की सिंबॉल है यह यहां पर इतना बाग और बुस्ट को नभाटिंग होता है वो सब कि यह मॉस्पट देखें यहां पर क्या किया होए बाग और बुस्ट पता करने का एक तारीक और बाग कंवटर में भी यह कॉएल और डायोड रहते है बुस्ट कॉन भोटर में भी यह कोईल डायोड रहते हैं यह बाग बूस्ट पैचनने का तारीका एक होता है यहां पर जो कोईल दिख रहा है कोईल के साथ जो यह जो डायोड दिख रहा है यह डायोड कोईल का आगे लगा हुआ है यह कोईल के बाद लगा हुआ है यह दिगने का है यहां पर द captivez यह जो कोईल लगा हुआ है का आगे यह डायोड लगा हुआ है यह डायोड ग्राउंड किया हुआ है रिवर्स करके आप लोग जहां भी जितना भी सर्किट होंगे जहाँ पर देखेंगे ये MOSFET के बाद डायवेट से ग्राउन किया होता है और डायवेट के बाद ये कोईल रहते है उनमें से बाक वोल्टेज निकलते है मतलब जितना सप्लाई होगा उनसे कम वोल्टेज निकलेगा इसको बोलते है बाक सर्किट बुष्ट सर्किट किसको बोलते है यो मैं अभी दिखा रहा हूँ ये देखें बुष्ट में क्या हो रहा है सेम सर्किट है यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर भी वारवल सप्लाई था यहाँ पर भी वारवल सप्लाई है यहाँ पर भी एन चैनल का MOSFET है स्विचिंग करने के लिए और उहांपर क्या था ये कोईलक का पहले धायॉड लागा हुआ था लेकिन यहांपर देखिए ये कोईल के बाहरा। सीरीज में लगा हुआ है और स्विचिंग ये कोईल और डायोड के भी 裘्ण हो रहा है। अभी उनसे और इसमें डिफाइन्स क्या है सिर्फ ये डायोट है एक कोईल के आगे लागा हुआ रहे थे जिसको हम लोग बग कनवर्टर बोलते है और इस एक कोईल से आउट्पूर्ड में लागा हुआ रहे थे इसको हम लोग बुस्ट कनवर्टर बोलते है और इस कोईल औ डायोड के बीज में ही, Dieu ही पूआ पर यहां पर बूष्ट बंते हैं, यह गया बूष्ट सरक्युर्कृट का सिंबल, यह ब्akah कोंबर यह बूष्ट कांबर फूआ के लिए उझ होता है वीजे के स्विचिंग के लिए भी अबुस्ट कान बाटर होता है लेकिन 12 फोल से जब 3.3 बानाना है तब हम लोगों को बाग का वाटर उझ करना पड़ता जो यह बारफोल्ड इंपुट है लेकिन आउटपुट लो होगा यह गया बाक कॉनवर्टर रोबुस्ट कॉनवर्टर का डिफारेंस अभी मैं दिखा रहा हूं एक यहां पर भी देखेंगे यह पर भी देखे यह जो एक पक्कॉन्वर्टर है इसमें इसरे आयसी से स्विचिंग हो रहा है कोयल से आगे यह डायड लगा हुआ है कोयल से आगेका मुद्लब है यह बाको मोर्डर आ कि asse़ यह नेगेटिव ऐशंट जिकिन मैं लाएं दिखा रहा हूं तो अब शर्किट में वीजेज, वीजेल, एविरिडिक कैसे बूस्ट होता है वो मैं यह सर्किट की द्वारा दिखा रहा हूं देखें यह है यह है डिशीरू डिशी आईसी इसमें इंपूट वोल्डेज कितना है यह बारा वोल्ड है बारा वोल्ड इंपूट होके इधार देखिए यह स्वीचिंग पीन है लाने फास्ट जो स्वीचिंग होता इसमें से एक स्वीचिंग पुशी निकलते है यह डायोट देके पहले AVDD voltage बनते है यह जैसा बूस्ट सर्किट काम करता था यह बारफोल से बूस्ट होके यहाँ पे 16V आउट्वूड होगा उसके बाद आ जाते है यह VGH का सर्किट काई से काम करते है यही पर देखे यही ही सेम स्वीचिंग सिगनल लेके यहाँ पे एक रेजिस्टर दुआ हुआ हुआ है और यहाँ पे एक PF दिया हुआ है PF देके इस स्वीचिंग पल्स को यहाँ पे टानसफर किया जाता है और यहाँ पे जो VGH boost का ऐसे होता है और मैं दिखा रहा हुआ देखिए यह जो Ability Voltage यहीं पे आउटपूर हो रहा है 12 फोल से 16 वोल्ट बूस्टिंग हो गाया है यह voltage जाके एक डायोड में होता है यहाँ पे दो डायोड लगा हुआ है दो डायोड सिरीज में लगा हुआ है और दो डायोड के बीच में यहाँ पे switching किया जाता है इस सेम सिग्नल को लेके advised का भी switching हो रहा है bejo suburbs का भी switching हो रहा है और visual का भी switching हो रहा है यहाँ पे यह कैसे boost होता है पहले यह 16 वोल्ट से यहाँ पे first time boost होके यह 25 वोल्ट के करीब 27 22 25 वोल्ट के गड़ी यहां पे बनते है उसके बाद फिर स्वीचिंग होके यहां पे 26 से 28 वोल्ट से 30 वोल्ट तक यह VGV बनते हैं यह गया VGH का सर्किट के बारे में बीजियल कैसे बनता है यहां पर देखिए यह भी एक सेम स्वीचिंग सिग्नल लिया है यहां पर देखिए जो दो डायोड लगा हुआ है यह रिवर्स में लगा हुआ है देखिए इसका जो कैथोड है कैथोड देखिए इसमें ग्राउंड किया हुआ है मतलब इधर से यह न माइनस फोल्टेज नहीं से निकलते है यह जो आप लोग यह दो डायोड दिख रहा है यह ऐसा सार्किन में नहीं रहते है यह जो डूएल डायोड है यह कॉम्बाइंड पैकेज होता है SMD ट्रांजिस्टर के तरह दिखता है तिन पिन बला यह गाया विजियल का स्विचिंग है एक ही सेम सिगनल लेके विजिच का भी बूस्ट होता है और विजियल का भी बूस्ट होता है और कुछ-कुछ सरक्यट में सबका अलग-अलग स्विचिंग पाल्च DC-DCIC से निकलता है यह मैंने अभी समझा दिया है यह बाक कॉन वर्टर बूस्ट कॉन वर्टर विलग कैसे ड्राइब होता है और वीजियल कैसे बनता है यह अभी मैंने आप लोगों डेश्क्राइब क पहचानना का और वीजिच का जो स्विचिंग पल्स का इसे जाते है ये सब अब लोग को पता चला जाएगा ऐसे अब लोग ये वीडियो को पूरा इंट तेक देखिए देखने से अब लोग को इसका बारे में मालूम पर जाएगा तो थैंक यू फ्रेंड्स पर वाचिन माइ वीडियो